प्रिय किसान साथियों, हमारे YouTube channel natural Heri Ganga farming में आप सबका स्वागत है। सबसे पहले सीमा का जवान आपका प्रिय सूबेदार जगदीश सिंह चौहान की राम राम। दोस्तों, अपना खान पान सही हो तो आपके शरीर में कोई रोग नहीं लगेगा, लेकिन खान पान गलत होने की वजह से या उम्र दराज होने पर एक ऐसी बीमारी हो जाती है जैसे कि हाथों में कंपन होना, हाथ कांपने लगेंगे इस तरीके से, चाय का कप पकड़ेंगे तो इस तरीके से छलकेगा, हस्ताक्षर करेंगे या लिखेंगे तो हैंडराइटिंग बदल जाएगा। आजकल ये बीमारी 35 साल के युवाओं में भी हो रही है। उसका मेन कारण ज़्यादा शराब का सेवन करना, असंतुलित भोजन का खाना, गलत तरीके से सोना और ये अपना खाना जो है वो सही तरीके से ना खाना, ये इसके मुख्य कारण हैं। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी जानकारी देने जा रहा हूँ जिसमें एकमात्र उपाय करने से आपके हाथों की जो कंपन है, हाथों का इस तरीके से कांपना होता है, ये हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों, उसके लिए सबसे पहले आपको अपने खान पान का ध्यान रखना होगा। आपको ऐसे आपने भोजन करना है कि जिसमें फल हों, सब्जियां हों, दालें हों, जैसे कि मशरूम है, उसको आप ड्राई फॉर्म में लें, चाहे उसकी सब्ज़ी बना कर लें या उसको जो है आप अचार के रूप में लें, उसको अपना नियमित रूप से उसको आप लें। दूसरा है अंजीर। अंजीर के लिए मैं आपको बताऊं कि देखिए, ये सामने ये अंजीर के पेड़ हैं और इनको आप अपने किचन गार्डन में लगा सकते हैं। ये अंजीर देखिए इनमें बन रही है। अब देखिए ये अंजीर तैयार हो रही है। इसको आप फ्रेश पके हुए फ्रूट के रूप में ले सकते हैं। इसको आप जो हैं ड्राई फॉर्म में भी इसको करके और उसको प्रिजर्व करके आप उसको अभी यूज कर सकते हैं। तो देखिए ये अंजीर भी है। दूसरा, आपको अच्छी दालें, फ्रूट में पपीता, और पाइनएप्पल, ऐसी अमरूद, इन चीज़ों को आपको सेवन करना पड़ेगा। ये मोरिंगा, जिसको सहजन भी बोलते हैं, कहीं कहीं इसको सोजना भी बोलते हैं, उसकी फलियों का आप सब्जी बनाएं, उसको दाल में डालकर सांभर बनाएं, या उसका जो है आप अचार डालें, या उसको सिरका में डाल के और उसको आप यूज कर सकते हैं। इन चीज़ों मैंने बताई हैं, इनमें आपको कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम, फाइबर ये भरपूर मात्रा में होते हैं और आपके शरीर को उम्र के हिसाब से भी और नॉर्मल एज में भी आपको भरपूर भोजन, जो पोषक तत्व होते हैं वो आपको मिलते रहेंगे। उसके बाद अगर आपको कोई बीमारी कंपन की लगती है, उसके लिए आपको थोड़ा फिजिकल भी करना होगा, जैसे कि प्राणायाम है, योगा है और एक हल्की एक्सरसाइज है। सबसे पहले आप ज़मीन पर अपने हाथों को ऐसे रखें और उनको इस तरीके से जो है आप पीटें धरती को। आपके हाथों में पसीना आता है हथेली में, या आपके हाथों में कंपन होता है, वो रुक जाएगा। दूसरा, आपको ये देखिए, इसको बोलते हैं हैंड ग्रिपर, आपको ये लेना होगा और इसकी जो है कुछ एक्सरसाइज हैं। एक्सरसाइज क्या है वो मैं आपको बताता हूँ कि आपने इसको क्या करना है। देखिए, इसको आप इस तरीके से अपने हाथ को खोलें और खोलकर इस तरीके से इसको अपने चारों उंगली और ये अंगूठा अंदर की तरफ और इसको इस तरीके से इसको पुश करें ये, और छोड़ें, पुश करें, छोड़ें, पुश करें। ये प्रक्रिया आप तब तक करें जब तक कि आपका हाथ जो है दर्द ना करने लगे हल्का। ज़्यादा नहीं करें, शुरुआत में कम करें, लेकिन इसको डेली आप अपने रूटीन में सुबह सुबह लाएं। उसके बाद में आपने दूसरे हाथ में इसको ले लें इस तरीके से, और दूसरे हाथ से भी आप इस तरीके से इसको, ये देखिए, इस तरीके से अपनी उंगलियों के बल से और अपनी जो ये यहाँ का जो पोर्शन है इसके बल से इसको प्रेस करें। इसमें कई फ़ायदे हैं। देखिए, इसको जब पर यहाँ पर प्रेस होता है यहाँ पर, तो ये एक्वा प्रेशर का काम करता है और आपकी जितनी भी वेन्स हैं उनमें खून चलने लगता है जो अवरोध हो चुकी हैं।
और ये जो उंगलियाँ हैं, देखिए, इसमें भी जो है प्रेशर पड़ता है और ये इसको सही करता है, एक्वा प्रेशर का काम करता है। दूसरा जो है, आप इसको इस तरीके से पकड़ें ऐसे और इन दोनों को मिलाएँ और अपना स्टॉप वॉच रखें। जब आप इसमें प्रैक्टिस में आ जाएँ और इसको इस तरीके से दबाकर इसको आप पंद्रह सेकेंड, आधा मिनट, एक मिनट, डेढ़ मिनट, जितना आपका ये हाथ कांपने ना लगे, जब तक इसमें कंपन ना होने लगे, इसको दबा कर रखें। इसको दबा के रखें और देखिए मेरे हाथ में कोई कंपन नहीं हो रहा है, उम्र भी मेरी काफ़ी है और देखिए मैं इसको पुश करके रखता हूँ और मैं इसको जो है डेढ़ मिनट तक दबा कर रख सकता हूँ। अब देखिए इसको हमने छोड़ दिया तो देखिए मेरे हाथ को किस तरीके से निशान पड़ गए हैं इसके प्रेशर से, यहाँ पर भी और उंगलियों पर भी। इससे क्या होता है कि हमारा जो खून है, जो ब्लड है, वो रुका और अब उसके बाद ये चल दिया, पूरे हाथों में और सब में फैलने लगा। इस तरीके से हम इसको दूसरे हाथ में भी इसी तरीके से इसको पकड़ें और इसको जो है हम पुश कर कर ऐसे रखें और इसको भी उसी तरीके से जितना हम रोक सकते हैं, पंद्रह सेकेंड, तीस सेकेंड, एक मिनट या डेढ़ मिनट। जो लेफ्टी होते हैं, लेफ्ट हैंडर होते हैं, वो ज़्यादा रोकेंगे और जो कम होते हैं तो उल्टे हाथ में पावर कम होती है। इस जितना आप रोक सकते हैं उतना आप रोकिए जब तक आपका हाथ कांपने ना लगे। जब कंपन आने लगे इसको छोड़ दें आप इस तरीके से और देखें कि आपके जो हाथ की जो उंगलियों पर ये निशान पड़ गए हैं। उसके बाद में आपने इसकी और भी एक्सरसाइज हैं, देखिए इस तरीके से आप इसको दोनों हथेलियों में इस तरीके से रखें और इसको इस तरीके से छोड़ें और दबाएं, छोड़ें और दबाएं। इस तरीके से आप इसकी एक्सरसाइज इस तरीके से भी दें। उसके बाद में फिर आप ये जो ये जो पोर्शन है, इस पर हमारा इसका प्रेशर नहीं पड़ा था, यहाँ भी एक्वा प्रेशर होते हैं, यहाँ पर भी होते हैं, तो इसको यहाँ पर रखें, यहाँ पर इस तरीके से, और इसको जो है दबाएं, जितना दबता है इस तरीके से छोड़ें, दबाएं और इसको छोड़ें। इस तरीके से इसकी भी आप एक्सरसाइज दें। उसके बाद में देखिए ये जो हमारे ये जो पॉइंट होते हैं, ये जो पॉइंट है, इनमें भी एक्वा प्रेशर डालने से हमारी जो ऊपर की यहाँ की गर्दन तक की सारी मसल जो है सही काम करने लगती हैं। इनकी जो वेन से सब में खून का बहाव सही हो जाता है।
तो आप उसको भी जो है इस तरीके से लें और इस तरीके से, इस तरीके से ये दोनों अंगूठे के बीच में और उंगलियों को ऐसे करके और इसको पुश करें, छोड़ें, पुश करें, छोड़ें, पुश करें, छोड़ें, पुश करें, छोड़ें। फिर इस उंगली में ले लें, यहाँ लेकर यहाँ उंगलियों को फंसाएँ और इसको भी जितना आप पुश कर सकते हैं पुश करें, छोड़ें, पुश करें, छोड़ें, पुश करें, छोड़ें। इसी तरीके से इनमें और सारी उंगलियों में आप इसको करें तो ये आपका जो है हाथ कभी भी कांपेगा नहीं। जो बच्चे लड़के पुलिस में जाना चाहते हैं, फोर्स में जाना चाहते हैं, एयरफोर्स में या आर्मी में या सीआरपीएफ में, उनको मेडिकल में रिजेक्ट कर देते हैं क्योंकि उनके हाथों में कंपन है या उनकी हथेलियों में पसीना है। तो उसके लिए ये पीटने वाला धरती को और इसका प्रयोग करें। इससे जो निशानेबाज होते हैं, जो तीरंदाजी आर्चरी वाले होते हैं, अगर उनका जरा सा हाथ कांपता है तो निशाना टारगेट पर नहीं जाएगा। मैं बेस्ट फायरर रहा हूँ आर्मी के अंदर, क्योंकि अगर हाथ आपके कंपन नहीं है, दुरुस्त आपकी शिस्त है, एक आंख आपकी जो है आप बंद कर सकते हैं
और डबल ट्रिगर ऑपरेशन करते हैं।
तो आपका निशाना बिल्कुल टारगेट पर जाएगा, चाहे वो आर्चरी में धनुष बाण हो, चाहे वो एयर पिस्टल हो, एयर गन हो, या आपका राइफल हो या पिस्टल हो। आप एक अच्छे फायरर बन सकते हैं, आप एक अच्छे आर्चरी के आप धनुर्विद्या में निपुण हो सकते हैं और देश का नाम कमा सकते हैं। तो देखिए, मैं फिर बताऊंगा कि उम्र दराज होने के बाद भी कोई दिक्कत नहीं है और इसको हम इस तरीके से पकड़ कर रख सकते हैं और हाथ हमारे नहीं कांपेंगे। आज भी कई प्रतियोगिताओं में मैं भाग लेता हूं, अभी भी मेरा मन युवा की तरह करता है। तो मैं खान पान प्राकृतिक खेती से जुड़ा हूं, इसलिए जो है मैं आपको ये वीडियो डालना बहुत ज़रूरी समझा युवाओं के लिए और जो उम्र दराज हो गए हैं, मेरी उम्र के हैं, उनके हाथों में कंपन है, मैंने उनको भी बताया है कि आप इस तरीके से जो है अपने हाथों की हैंड ग्रिपर से इसकी प्रैक्टिस करें, इसकी जो एक्सरसाइज करें, आपके हाथ कांपने बंद हो जाएंगे और अच्छा खान पान रखें इस तरीके से। वीडियो के अंत में मैं सभी व्यूवर्स से कहना चाहूँगा कि मेरी हमेशा आप लोगों को अच्छी अच्छी जानकारी देने की होती है।
तो दोस्तों, आपको मेरी इस वीडियो से अगर थोड़ी भी जानकारी अच्छी लगी हो तो सबसे पहले हमारे YouTube channel को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ घंटी वाले बटन को भी दबाना ना भूलें, जिससे कि सबसे पहले मेरी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन सब आपके पास पहुंचे। वीडियो पसंद आने पर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। धन्यवाद।